और चलिए रुख करेंगे खबरों का चिकटसाश्विक्षामंत्री विश्वासारंग ने एक बार पर राहूल गांधी को घेरा उन्होंने कहा कि राहूल गांधी को देश की आबो हवा की जानकारी नहीं है वो स्क्रिप्टिट भाशन देते हैं ऐसे में वो जासूसी मामले में क्या कह सकते हैं उन्होंने MP कॉंग्रेस की बैचक पर भी निशाना साधाउं होने कहा कॉंग्रेस आक्टिव होने का दिखावा कर रही है जबकि इसकी असली वज़य कुछ और है वहीं उन्होंने दिखविजर सिंग को लेकर कहा कि वो करमचंध बनना चाहते हैं क्या कुछ कहा चिकत्सा शुक्षा मंत्री विश्वा सारंग ने आप सुनिया फिर रावुल गांदी की बात कर रहे हैं बच्चों की पुलिस पर समय क्यों खराब करते हो और सुबह सुबह नाम ऐसे व्यक्ति का ले लिया जिसका ना आधार है ना किसी तरह का चिंतन है उनको हिंदुस्तान के आवो हवा के वारे में जानकारी नहीं है आप यदि उनको उठा कर पूछोगे तो वो कॉंग्रेस के रास्टी अध्यश का भी ठीक से नाम नहीं बता पाएंगे वो व्यक्ति जो केवल स्क्रिप्टेड बयान देता हो वो व्यक्ति जो केवल स्क्रिप्टेड ट्वीट करता हो उस पर बहुत ज़्यादा समय खराब करने की आवशक्ता नहीं है अब देखिए मैंने कल भी कहा था कि उप्चुना होंगे तो कॉंग्रेस को चंदा तो बसूल नहीं है अब चंदा बसूल नहीं होता है तो चंदा जिन से लेना उनको ये भी अस्टिब्रिश करना होता है कि हम तैयारी कर रहे है तैयारी का कोई मतलम नहीं है कॉंग्रेस बुरी तरह हारेगी अब दिग्विये सिंग जी यदि अपने आपको करम चंद प्रस्तुत करना चाहते हैं तो ये उनकी मर्जी है जासूसी नहीं करें वो बलकी राजनीती करें और सेवा करें यदि चिंता करनी चाहिए तो अपने परिवार और अपनी कॉंग्रेस पार्टी की करनी चाहिए वो कॉंग्रेस पार्टी जो अपना प्रदेश अध्यक सही से नहीं बना पा रहे है रास्टी अज्जेश अपना सही से नहीं बना पा रही वो बारती जंता पार्टी में ताका जाकी ना करे दिगवे सिंग जी की आदत हो गई है कि वो ताका जाकी कर रहे है और उनकी इन बातों पर बहुत ज़्यादा ध्यान ना दिया जाए तो ही उच्छित होगा दिक्कत यहीं आ गई कि कांग्रेस विपक्ष की भूमिका नहीं बलकि युद्धा की भूमिका में आना चाहती है यह माने कि वो विपक्ष है ना कि दुश्मन है वो अपने आपको दुश्मन प्रदरश्शित करके कि वो लड़ाई जगले और हंगामे की बात करती है और इसलिए उनके माध्यम से जनता का कोई भी भला नहीं हो पाता विधान सभा में